मंच पर विराजमान आज के कार्यक्रम के अध्यक्ष श्रीमान भूतपूर्व न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय आदर्श गोयल जी, श्रीमान राजकुमार भाटिया जी, श्रीमान संतोष तनेजा जी, श्रीमान गोपाल जी आर्य, सभागृह में उपस्थित आदरणीय सज्जनों, बहनों, मान्यवर सोहन सिंह जी की स्मृति में होने वाली इस व्याख्यान माला में आज आपके सम्मुख एक विषय संक्षेप में प्रस्तुत करने की कोशिश करता हूँ। वर्तमान में सारी दुनिया में हम लोग बहुत प्रकार की बातें देखते हैं। यह भी अनुभव में आता है कि विश्व बहुत तेज़ी से बदल रहा है, कुछ भी स्थिर नहीं दिखता। यह भी देखने में आता है कि मनुष्य की क्षमता बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। ज्यों-ज्यों विज्ञान की उन्नति हो रही है, त्यों-त्यों विज्ञान नई टेक्नोलॉजी को रास्ता देता है। जो नई टेक्नोलॉजी है ये तुरंत किसी धनपति के हाथ में आ जाती है। धनपति उस टेक्नोलॉजी को इंडस्ट्री में ले आता है। इंडस्ट्री तुरंत उस टेक्नोलॉजी का उपयोग करके नए उत्पाद बनाती है। इन उत्पादों को बिजनेस में ले लेता है और नई टेक्नोलॉजी फिर से नई टेक्नोलॉजी का सहयोग करती है और विज्ञापन की एक नई दुनिया को क्रिएट करती है।
सारे दुनिया में उस सामान का विज्ञापन होता है। लोगों के मन में उस सामान को खरीदने की लालसा जगाई जाती है, इच्छा जगाई जाती है। उस सामान के प्रति लालच जगाया जाता है। मनुष्य के अंदर बैठी तृष्णा जग जाती है। वो सामान को खरीदने के लिए येन केन प्रकारेन प्रयत्न प्रारंभ करता है। ज्यों-ज्यों सामान बिकता है और लोग सामान को खरीदते हैं, मार्केट चलने लगता है और नई सभ्यता हमारे सामने आ जाती है नए रूप में। ये एक सिविलाइजेशन का एक, एक, एक चक्र है पूरा। अर्थात मनुष्य की बुद्धि, उससे उत्पन्न हुए नए नए आविष्कार, आविष्कारों को तुरंत जो टेक्नोक्रेट्स है उसको उत्पाद में बदलता है, इंडस्ट्रियलिस्ट उसका उत्पादन करता है, बिजनेसमैन उसकी मार्केटिंग करता है और दुनिया खरीदने के लिए दौड़ पड़ती है। प्रश्न यहाँ इस बात का है ही नहीं को उत्पादन आवश्यक है कि नहीं। क्यों कुछ लोगों को पैसे की जरूरत है, उनको पैसे की भूख है और सारी दुनिया उन आविष्कारों के कारण से नए नए उत्पाद मार्केट में ले आती है और हर दिन जो बदलता है उसको हम सभ्यता कहते हैं, सिविलाइजेशन कहते हैं। इसका संस्कृति से बहुत लेना देना नहीं है, ध्यान रखिए। संस्कृति इसके साथ साथ चल सकती है, लेकिन ये बहुत भिन्न चीज है। कभी-कभी लोगों के मन में ये संभ्रम पैदा हो जाता है कि संस्कृति और सभ्यता एक ही है। ये भी संभ्रम पैदा हो जाता है। हर सभ्यता संस्कृति लेकर के आती है, ऐसा नहीं है। हर समाज की संस्कृति भिन्न होती है, लेकिन सभ्यता कम ज्यादा समान होती है। क्यों? सभ्यता का केंद्र बिंदु विज्ञान है और संस्कृति का केंद्र बिंदु कुछ और है।
तो सभ्यता तो मनुष्य को सभ्य बनाने के लिए ऐसा उनकी परिभाषा में पश्चिमी जगत में सिविक सेंस आना चाहिए, सिविलाइज होना चाहिए, और उनके सिविलाइजेशन के पैरामीटर्स कुछ भिन्न है। मनुष्य सिविलाइज्ड है कि नहीं, तो पश्चिमी जगत ने एक भिन्न प्रकार के जो पैरामीटर्स स्केल तय किए हैं वो उनके हैं। लेकिन धीरे धीरे सारी दुनिया में, सारे विश्व में वे ही पैरामीटर्स हावी हो गए। वो पैरामीटर्स हावी हो गए तो हर एक समाज उन्हीं पर अपने को तोलता है, देखता है। जैसे एक सिविलाइज्ड सोसाइटी कौन सी है, तो दुनिया ने तय किया प्रति व्यक्ति जो है बिजली का कंजम्पशन कितना करता है, तो ज़्यादा बिजली का कंजम्पशन करता है मोर सिविलाइज्ड। कपड़े का कंजम्पशन कितना करता है, कितना per capita consumption of textile है, more civilized. Per capita consumption of steel, per capita consumption of gases, petrol. ये जो सिविलाइजेशन के पैरामीटर्स है उसमें डेवलप्ड और अनडेवलप्ड ये कंट्रीज का डिवीजन हो गया। तो जो अंडर डेवलप्ड या डेवलपिंग कंट्रीज है वे डेवलप्ड कंट्रीज की ओर बढ़ रहे धीरे धीरे। क्यों? उनको सिविलाइज होना है, वो अनसिविलाइज्ड है। ये जो डेफिनेशन सिविलाइजेशन की आई, इस सिविलाइजेशन की डेफिनेशन ने मनुष्य को अधिक से अधिक संपत्ति, अधिक से अधिक सामान, अधिक से अधिक उपभोग इस ओर ला दिया। और इसलिए मनुष्य जो है वो धीरे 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 मोर कंजम्पशन, मोर कंजम्पशन इस ओर सारी दुनिया के साढ़े सात सौ करोड़ लोग चल रहे हैं। अमेरिका इस समय इन सब देशों का एक तरह से नेतृत्व करता है। क्यों करता है? क्यों पर कैपिटा जो कंजम्पशन है वो बहुत छोटे देश छोड़ दीजिए, सिंगापुर वगैरह ये छोड़ दीजिए। अमेरिका सारे दुनिया में लगभग सबसे ज़्यादा तेल, सबसे ज़्यादा गैस, सबसे ज़्यादा स्टील, सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी ये कंज्यूम करता है। पर कैपिटा सबसे ज़्यादा टेक्सटाइल इसका यूज़ करता है। पर कैपिटा इनकम उसकी ज़्यादा है। तो सारे दुनिया के साढ़े सात सौ करोड़ लोगों के लिए एक तरह से वो आइडियल बन गया। सब दुनिया उस ओर चल रही है। और इसलिए more consumption, more consumption, more consumption और मोर कंजम्पशन तो आएगा कहाँ से? तो धरती से लेना है। बिजली कहाँ से आएगी? कोयला फूंकना है।
सारी धरती एक दिन में जितना कोयला फूंकती है, तो थर्मल पावर प्लांट चलाने हैं, मैक्सिमम कोयला तो उसी में लग जाता है, कुछ इंडस्ट्रीज में लगता है। दस हजार वर्ष में जो कोल का डिपोजिशन हुआ, दस हजार वर्ष में, टेन थाउजेंड ईयर्स में, उतना कोयला हमारी धरती एक दिन में फूंकती है, एक दिन में। मतलब this is the rate of coal consumption. तो समस्या खड़ी हो गई, क्योंकि धरती जीने के लायक बनी ही तब थी जब सारी धरती के एटमॉस्फेयर में से जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस थी जे कोल में कन्वर्ट होकर फिक्स हो गई, तो CO2 का कंसंट्रेशन सारे पृथ्वी में से कम हुआ और पृथ्वी जीवन के लायक बन गई। लेकिन मनुष्य ने दिमाग लगाया, दिमाग लगाया, कोयला बाहर निकाल लिया, बाहर निकाल करके स्टीम बनाया, स्टीम बना के बिजली बना दिया, बिजली बना करके कारखाने चला दिए। हम जितना तेल एक दिन में यूज करते हैं, एक दिन में, उस तेल को बनने में बीस हजार वर्ष लगा है, एक दिन के तेल में। वो तेल बाहर आता है, तेल बाहर आता है, वो जलता है, जलता है तो फिर CO2 आती है। पिछले एक सवा सौ वर्षों के अंदर सारी धरती का तापमान बढ़ गया, 1.25 सेल्सियस बढ़ गया। इतने से ही इक्विलिब्रियम बिगड़ गया, केवल इतने से ही। और ऐसा बिगड़ा कि जो नॉर्थ पोल साउथ पोल पर जो बर्फ की लेयर है, वो बर्फ की लेयर हजारों मीटर मोटी है, वो मतलब कई किलोमीटर मोटी लेयर है नॉर्थ और साउथ पोल पर, वो पिघल रही है। और वो अरबों टन बर्फ प्रतिवर्ष पिघल रही है, अरबों टन, हर एक व्यक्ति के हिसाब से कई टन पर कैपिटा बर्फ पिघल जाती है ग्लोबल वार्मिंग के कारण से। केवल 1.25 सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ा है बस, ग्लेशियर सूख रहे, मतलब सिकुड़ रहे, नदियों का पानी घट रहा है, समुद्र का लेवल बढ़ रहा है। समुद्र का लेवल बढ़ने से धरती का एक्सिस बदल रहा है, क्योंकि वाटर की डेंसिटी और बर्फ की डेंसिटी में पॉइंट वन का अंतर है। और इसे जो, जो धरती जो है वो हिल रही है अपनी एक्सिस से, वो धरती हिल रही है, मानसून की गति बदल रही है, मानसून की गति बदल रही है, तो सारी धरती की बरसात की जो, जो स्थिति थी वो बदल रही है। जहाँ रेगिस्तान था वह घनघोर बाढ़ आ रही है, जहाँ घनघोर बाढ़ आती थी वह सूखा पड़ रहा है।
लेकिन मनुष्य की भूख तो कम नहीं हो रही। एक कीन्स नाम का जो अर्थशास्त्री था, बाद में और उसके बाद बहुत सारे अर्थशास्त्री ऐसे खड़े हो गए जिन्होंने प्रथम विश्व युद्ध के बाद जो डूबती हुई अर्थव्यवस्था थी यूरोप के और मित्र राष्ट्रों की, उसको सलाह दी, ये डूबती हुई जो डिप्रेशन में जा रही जो अर्थव्यवस्था है, जो मंदी का दौर चल रहा है, इसको अगर ठीक करना है तो खूब प्रचार करो, लोग सामान खरीदें, खरीदो, उपयोग में लाओ मत लाओ, खरीद लो, इंडस्ट्री चलेगी, इंडस्ट्री चलेगी तो रोजगार मिलेगा, रोजगार मिलेगा, वो और खरीदेंगे। तो एक नारा दिया, consume more, more consumption, more economic development. Keynes के बाद और भी सारे ऐसे अर्थशास्त्री इसी लाइन पर चल पड़े। सारी दुनिया में एक फॉर्मूला सेट हो गया, कंज्यूम मोर, कंज्यूम मोर। तो कंजम्पशन मोर तो क्या मतलब है? अभी ये मकान बनेगा तो लकड़ी चाहिए, सौ दो सौ घन मीटर लकड़ी चाहिए, बनाओ और मकान, मकान ज्यादा बनाओ, सड़कें अच्छी बनाओ, बड़े बड़े डैम बनाओ, बिजली बनाओ। अभी मैं कल अखबार का न्यूज़ था, कल के पेपर में न्यूज़ है, एक वर्ष के अंदर इस धरती पर छियासठ हजार वर्ग किलोमीटर जंगल कट गया एक पिछले साल में। 66,000 स्क्वायर किलोमीटर का जंगल कट गया एक वर्ष में। कंज्यूम कर रहे हैं, मोर कंजम्पशन है ना। सारी धरती पर ज्यादा पैदा करो, ज्यादा पैदा करो, ज्यादा फर्टिलाइजर डालो, केमिकल डालो, ज्यादा पैदा करो, कॉटन ज्यादा लाओ, तेल ज्यादा लाओ, टिम्बर ज्यादा, सब ज्यादा। कल की एक और न्यूज है, साइमल्टेनियस एक उसी अखबार में है, एक वर्ष के अंदर 10 करोड़ हेक्टेयर जमीन बंजर हो गई। 10 करोड़ हेक्टेयर का मतलब है 25 करोड़ एकड़। 25 करोड़ एकड़ का मतलब है 100 करोड़ लोगों को खाना देने की क्षमता देने वाली जमीन बंजर हो गई। मोर कंजम्पशन का ये रिजल्ट अब निकल रहा है। मनुष्य जो है अधिक से अधिक सामान खरीदने के लिए पागल हो रहा है। यह सोच क्यों आया? ये सोच का कीड़ा कहां है? इसका एपिसेंटर कहां है? यह सेंटर पश्चिम में ही है। पश्चिम में, पश्चिम में क्यों है? तो पश्चिम के जो विचारक थे आज से हजार, दो हजार, तीन हजार, चार हजार पहले से, इतने वर्ष पहले से, वर्ष पहले से जो पश्चिमी क्षेत्र के जो विचारक हो गए, कोई भी विचारक हो गए, चाहे ये सेमेटिक रिलीजन्स का थॉट तो और बात का मान लो, क्रिश्चियनिटी से भी पहले के उनका मानना था कि सारी सृष्टि का केंद्र बिंदु मनुष्य है। उन्होंने यही माना, मनुष्य केंद्र बिंदु है, मनुष्य में बुद्धि है, मनुष्य में जो भी कुछ है वो क्षमता है, मनुष्य केंद्र बिंदु है, सेंट्रल पॉइंट मनुष्य है। योगा योग ऐसा हुआ कि हमारे जो सेमेटिक रिलीजन्स के मानने वाले लोग थे, उन्होंने भी वही प्रिंसिपल एडॉप्ट कर लिया। उन्होंने भी यही किया। जो जो बिब्लिकल थ्योरी आई, बिब्लिकल जो कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ, उसमें मनुष्य को जब बताया तो मनुष्य को कहा man is the crown of creation. ये संपूर्ण सृष्टि का जो जो क्राउन है, सुप्रीम है जो, वो मनुष्य है। मनुष्य के लिए सारी सृष्टि है। ये कॉन्सेप्ट जो है ये बिब्लिकल है, ये बाइबल का है। मनुष्य को सुप्रीम मान लिया। मनुष्य को सुप्रीम मानते ही अगला जो सेंटेंस उसमें आए, बाइबल में आए, उसमें यही आए, ये सारी धरती पर जितने भी जानवर है, जितने भी वृक्ष है, संपदा है, ये तुम्हारे लिए है, ये तुम्हारी है। और इसे मनुष्य जो है पश्चिमी जगत में इस सारी सृष्टि पर विजय पाने के लिए निकल जाता है। क्यों? उसकी है ये। धरती पर विजय कैसे पाई जाए, धरती का मालिक कैसे बना जाए, ओनरशिप उसकी आनी चाहिए। क्यों? कॉन्सेप्ट ये पाल लिया ना, इसके कारण से अपने आप को वह सारी धरती का मालिक मान बैठा, ओनरशिप आ गई और सब इंफीरियर हो गए। ये मौलिक अंतर है, फंडामेंटल जो एक डिफरेंस है Bharat के सोच में और पश्चिम के सोच में। हमने भी कहा कि मनुष्य और संपूर्ण सृष्टि और सृष्टा, इसमें एक रिलेशनशिप है। हमने कहा कि परमात्मा ने सृष्टि बनाई है, लेकिन परमात्मा ने सृष्टि बनाई तो सृष्टि और परमात्मा ये अलग-अलग नहीं है, ये ध्यान रखो। पश्चिमी जगत का एक और कॉन्सेप्ट था कि जो गॉड या अल्लाह या जेहोवा, ये तीन जो उनके देवता हैं, जेहोवा, गॉड और अल्लाह, वो ज्यूज मानते, वो क्रिश्चियन मानते, इस्लाम के लोग मानते। वो तीनों में मौलिक बात एक है कि जो जेहोवा है, चाहे गॉड है, चाहे अल्लाह है, वो सृष्टि बनाता है, लेकिन सृष्टि से दूर रहता है, सृष्टि में नहीं आता है। Bharat के लोगों का मौलिक दर्शन यह है कि जो ब्रह्म है, ईश्वर है, परमात्मा है, वो सृष्टि के साथ है।
वो उसको दो होने की इच्छा हुई, बहुत होने की इच्छा हुई, वो एक ही था, वो दो में आ गया, दो से चार, आठ, दस, सौ, वो एक विस्तारित होता चला गया। एक ही था, एक से दो बने, एक ने दो बनाए ऐसा नहीं है, एक से दो बने, वो एक दो में आ गया, दो से हजारों लाखों करोड़ों बने। अर्थात सृष्टि और सृष्टा, क्रिएटर और क्रिएशन, ये दो सेपरेट आइडेंटिटीज नहीं है। तो इसलिए हमने कहा परमात्मा मेरे अंदर है, परमात्मा आपके अंदर है, परमात्मा वृक्ष में है, परमात्मा पशु और पक्षी में है, परमात्मा धरती में है, परमात्मा आकाश है। कौन जगह है परमात्मा नहीं है? सर्वत्रम, सर्वत्रम। तो हमारा कोई भी ग्रंथ जो है इसके बिना अधूरा है। कोई भी ग्रंथ हो, वो जैन ग्रंथ हो, शैवों का हो, वैष्णवों का हो, शाक्तों का हो, लिंगायतों का हो, वो आर्य समाजी हो, सनातनी हो, कोई भी हो, वो एक ही बात करेंगे, परमात्मा सर्वत्र है, सबके अंदर है। हाँ, बौद्ध लोग इस विषय पर शांत रहे, बौद्धों ने इसकी चर्चा नहीं की, लेकिन व्यवहार वही किया कि सर्वत्र जो ईश्वर है वो ध्यान में रख कर के जैसा व्यवहार होना चाहिए, वही व्यवहार बौद्ध लोगों का भगवान बुद्ध का दर्शन है। तो एक और तो वो दर्शन, क्रिएटर ऊपर बैठा और यहाँ क्रिएशन था, मनुष्य था, और उसने कहा ये सब तुम्हारा। हमारे मौलिक दर्शन में ईश्वर अलग नहीं था, हमारे साथ था, हमारे अंदर था और सबके अंदर परमात्मा था। और इसलिए धरती हम इसके मालिक नहीं बने, धरती ये देवत्व के साथ आई, ईश्वरीय भाव के साथ आई, और सबके अंदर ईश्वरीय भाव देखना और सबके प्रति भक्ति का भाव रखना, ये Bharat का दर्शन। यह दो दर्शन भिन्न होने के कारण से सोच बदल गई। सोच बदलने से वैचारिक अधिष्ठान बदल गया। और इसलिए मनुष्य ने हर बात में ईश्वरीय तत्व देखा तो कम से कम लेने की इच्छा उसकी हुई, कम से कम, कम से कम, और जो भी लेना श्रद्धा से लेना, जो भी लेना पूज्य पवित्र भाव से लेना। हम मकान बनाते हैं तो फिर जाते हैं, वो प्लॉट है, ठीक है प्लॉट का, अब हम, हम पूजन करते हैं, धरती माँ से अनुमति मांगते हैं। हम में से लोग मंत्र तो नहीं जानते होंगे, लेकिन मंत्र यही है, वो मंत्र बोलता है, बैठता है, वो विष्णु पत्नी से अनुमति मांगता है, ये अपना मकान बना रहे हैं, आप अनुमति दे दो, आज्ञा दे दो, ये मकान बनाएंगे। मकान बन गया, मकान भी परमात्मा का है, ध्यान रखिए।
गृह प्रवेश करते हैं, अनुमति मांगते हैं। इसके बिना कोई चीज अस्तित्व ही नहीं है। वो कृषक भी जब खेती करने जाता है पहले ऐसे करता है, कबड्डी का खिलाड़ी भी ऐसे करता है, वो धरती भी ईश्वर के रूप में है। दुकानदार के लिए दुकान भी ईश्वर के रूप में है, टैक्सी वाले के लिए गाड़ी भी ईश्वर के रूप में है, वो विद्यार्थी के लिए पुस्तक कलम ईश्वर के रूप में ही है। ईश्वरीय भाव के बिना Bharat में कोई वस्तु है ही नहीं। एक बार मैं अगरतला में था, वहां का कर्नल एक अच्छा हमारा कार्यकर्ता था, हमको बुला लिया, भाई साहब आ जाओ, हमारे विजयदशमी का उत्सव है, हम अपना उत्सव करके शाम को चले गए उसके यहाँ। नहीं क्या रहा तुम्हारे? अरे आज का पूजन था ना, दशहरा था आज। मैं तुम कैसे मनाते हो पूजन? हम कैसे मनाते हैं? सारा देश मनाता है, ऐसे हम मनाते हैं। कैसे मनाते हो? तुम उनको ले गया वो, जहां उनकी तोपें रखी हैं, हथियार रखे हैं, इन सबका पूजन होता है सबका। तो सारे सैनिक, ब्रिगेडियर, कर्नल सब मिलकर के अपने शस्त्रों का पूजन करते हैं। भगवान से ये कहते हैं, मांगते हैं, प्रभु इनसे कोई अपराध ना हो जाए, कोई अधर्म ना हो जाए। अभी मैं तीन दिन पहले अयोध्या गया था, तो वहाँ पर एक अच्छे कारीगर आए हुए हैं केरल के, वो जो हमारा मंदिर बन रहा है राम मंदिर, उस बहुत सारे दरवाजे बनने वाले हैं, वो दरवाजे बना रहे हैं लकड़ी के। तो हम पहुंचे तो उन्होंने कहा भाई साहब आज विजयादशमी है, आज हमारे शस्त्रों का पूजन है, एक दो दो पुष्प आप भी रख दीजिए। और वो लकड़ी का काम करने वाले सज्जन हैं, कारीगर हैं, लेकिन उस दिन विजयदशमी के दिन वो अपने शस्त्रों का पूजन करता है। उसके शस्त्र क्या है? वो लकड़ी काटने छीलने के पंद्रह बीस तरह के उसका, वो भक्ति भाव से उसका पूजन। ये Bharat की दृष्टि है। मूल सिद्धांत एक, उस सिद्धांत में से प्रकट हुई दृष्टि दूसरी चीज है। इस दृष्टि से जो निकलता है व्यवहार Bharat में, उसको हम संस्कृति कहते हैं। उस संस्कृति के कारण से हमारे मन में श्रद्धा है, हमारे मन में मितव्ययिता है, हमारे मन में वृक्षों के प्रति, जीवों के प्रति, पड़ोसी के प्रति सम्मान है। उस संस्कृति के कारण से बच्चे माता पिता की सेवा करते हैं। उस संस्कृति के कारण से हम किसी भी अतिथि को देवता तुल्य मानते हैं। इस संस्कृति ने हमको श्रद्धा, त्याग, प्रेम, सहिष्णुता, ये सब दिया है। जितने भी सद्गुण मानवता में हो सकते हैं वो सब सद्गुणों की जननी हमारी संस्कृति है। ध्यान रखिए, जितने भी सद्गुण आपको ध्यान में आएंगे वो Bharat की संस्कृति देती है। और ये एक दिन में निर्माण नहीं हो गए। इन बातों को, इन गुणों को निर्माण होने में हजारों वर्ष लगा है।
संस्कृति उस विचार को पक्का पकड़ कर रखने का प्रयत्न करती है। एक दिन हम हम लोग खाना खा रहे थे, खाना खाते खाते मेज से एक पूड़ी का टुकड़ा गिर गया। तो डॉक्टर जोशी जी भी भोजन कर रहे थे, तुरंत कुर्सी हटा करके उस टुकड़े को उठा करके बगल में रखे ऊपर, किसी का पैर पड़ जाएगा। वहाँ बैठे दस लोगों ने देखा, अन्न पर पैर न पड़े, पुस्तक पर पैर न पड़े, हम बड़ों के किधर बैठेंगे। यह कितनी बातें, हजारों बातें निकलेंगी। हमारी संस्कृति इन हजारों बातों को समाज में नीचे तक स्थापित करती है। जो सैकड़ों साल में बनी है वो संस्कृति है। जो हरिश्चंद्र ने कहा कि सत्य पर निष्ठा रखूँगा चाहे बिक जाऊँ, ये संस्कृति है। राम ने कहा बस एक पत्नी पर्याप्त, बस दूसरी पत्नी विवाह नहीं करूँगा। वशिष्ठ के कहने पर भी दूसरा विवाह नहीं करे, एक पत्नी का व्रत ये संस्कृति में गहरा बैठ गया। अपने पिता का माँ का वचन मान करके तुरंत जंगल चले जाना, माँ पिता का वचन मानने का भाव इस संस्कृति में गहरा बैठ गया। ये संस्कृति है। सभ्यता आती और जाती है, जो क्षण क्षण बदलती है, हर दिन बदलती है, हर वर्ष बदलती है, वो सभ्यता है, सिविलाइजेशन है। इसका केंद्र बिंदु इसका विज्ञान, तकनीक, इंडस्ट्री, मार्केट है। इस वर्तमान की सिविलाइजेशन ने अनेक प्रकार के संकट आज हमारे सामने खड़े कर दिए हैं। मनुष्य के मन में एक कीड़ा बैठ गया है कि ये सामान लाना, वो सामान लाना, ये सामान खरीदना, वस्तुओं का संग्रह करना, अधिक से अधिक सुविधाएँ एकत्रित करने का प्रयत्न करना, उसके लिए येन केन प्रकारेण धनोपार्जन करना, ये गहरा बैठता है। यह पश्चिम की संस्कृति है, वहाँ इथिक्स नहीं है ना। वो सिविलाइजेशन में ये जीवन मूल्य नहीं है। जो हमारे जीवन मूल्य हैं उनकी वहां कल्पना ही नहीं है, क्योंकि प्रारंभ से उसी विचार को लेकर के चल रहे हैं ना। मनुष्य प्रमुख है, बस बात खत्म। तो पहले संगठित हो जाते थे, संगठित होकर के आक्रमण करके लूट के लाते थे दूसरे लोगों को। जहां का मौका मिल गया वहां लूट लिया, जहां मौका मिल गया वहां का शासन कब्जा कर लिया, वहां की महिला बालिकाएँ वहां के धन संपदा लूट करके ले आए। ये उनके स्वभाव में शुरू से है, बहुत प्रारंभ से है, और इसीलिए उन्होंने उपनिवेश बनाए।
वो चाहे अलेक्जेंडर हो, चाहे फिलिप हो, चाहे वो डेरियस था, बाद में ये इतने शक हूण आए, बाद में ये मुसलमान आए, ईस्ट India कंपनी हो, फ्रेंच की कंपनी हो, डच हो, पुर्तगीज हो, स्पेनिश हो, अमेरिकन हो, इन्होंने इतने कॉलोनीज बनाए। कंसेप्ट एक ही है, लूट लाओ। लेकिन ज्यों ज्यों ये वातावरण चला गया तो अलग अलग देश स्वतंत्र हो गए, लेकिन वो, वो कीड़ा नहीं गया, कीड़ा बैठा रहा। पहले ऐसे मिलकर के सेना लेकर के आक्रमण करते थे, अब नहीं कर सकते। तो अब क्या करते हैं, अब कंपनी बना के लूटते हैं। कंपनी बनाओ, फिर इंटेलेक्चुअल पे प्रॉपर्टी राइट ले लो, उस पेटेंट ले लो, उसके बाद लूटो। लूटने का दिमाग नहीं गया। और इसलिए आप देखिए, यहाँ डॉक्टर हर्षवर्धन जी बैठे हैं, उनको मालूम है एक एक इंजेक्शन दो दो लाख रुपए का, तीन लाख रुपए का, चार लाख रुपए का, पांच लाख रुपए का, दस लाख रुपए का। क्यों भाई, क्यों इतना रेट बढ़ाता है, क्यों? वो कहता है क्यों नहीं बढ़ाए हम, हमने आविष्कार किया है, लूटने का अधिकार हमको है ना। Bharat में ये पेटेंट का कॉन्सेप्ट कभी आया ही नहीं, कभी नहीं आया। ये अब आ रहा है क्योंकि करना पड़ रहा है इसलिए आ रहा है अब। डॉक्टर जे सी बोस इंग्लैंड में थे, उन्होंने अपना आविष्कार जब दिखाया, अगले दिन ही मेरी हेड कंपनी का मालिक उनके होटल में गया। होटल में जाकर के उनके पास बैठता है, बैठ कर के कहता है कि सर, आपने जो कल दिखाया है एक्सपेरिमेंट, आप इसको ज़्यादा मत बताइए, अब उसके पेपर मेरे को दे दो, इसके बदले में मैं आपको पेटेंट करा के दूंगा और इसके बदले में बहुत पैसा आपको मिलेगा। जैसी बोस ने मना कर दिया, नहीं। जैसी बोस ने कहा हमारे Bharat की परंपरा है ज्ञान सार्वभौम होता है, यूनिवर्सल होता है, ये मेरा नहीं है। हाँ, मेरे पास कैसे भी आया है कहीं से, इतना ही है बस, ये मेरा नहीं है, सबके लिए है। उन्होंने एक सुंदर पत्र जेसी बोस ने इस घटना का लिखा रविंद्रनाथ टैगोर को। ऐसे ऐसे मैरी हेड कंपनी का मालिक आया था और मेरे सामने एक भिखारी की तरह खड़ा था। और आप लोगों की जानकारी के लिए कि जेसी बोस को उस समय वेतन नहीं मिल रहा था। कलकत्ता विश्वविद्यालय में चूंकि भारतीय अध्यापक को वेतन कम मिलता था, अंग्रेज अध्यापक को ज़्यादा मिलता था, इसका विरोध करते हुए जगदीश चंद्र बोस ने वेतन लेने से मना कर दिया, मैं वेतन नहीं लूंगा, पूरा बराबर का दो तो हम लेंगे, नहीं लेंगे। घर में अभाव, कर्जा भी था। इनकी पत्नी नाव लेकर के आती थी, तब ये गंगा पार करके अपने घर जाते थे। एक नाव वाले को पैसा देने लायक पैसा भी जगदीश चंद्र बोस के पास नहीं था, लेकिन उस मैरी हेड कंपनी के मालिक को पेटेंट कराने से मना कर दिया। तब बाद में रविन्द्रनाथ टैगोर ने फिर एक पत्र लिखा है, आप लोग उस पत्र को पढ़िए, गूगल पे मिल जाएगा, letter to JC Bose by Rabindranath Tagore. वो लिखते हैं, तुमने बहुत अच्छा किया, बहुत सुंदर, और वर्तमान के इन भौतिक जीवी लोगों को बता दो कि Bharat का ज्ञान क्या कहता है, Bharat की परंपरा क्या कहती है। एक श्रेष्ठ आचार्य और अध्यापक गुरु का कर्तव्य क्या होता है, इन मूर्ख लोगों को बताओ, बताओ, आंख के अंधे लोगों को बताओ, इनकी आंखें खोल दो। यह भारतीय दर्शन है, भारतीय दृष्टि, इसमें से संस्कृति विकसित हुई हमारी। और जैसे कोरोना आया तो Bharat ने सस्ती दवाइयां दुनिया को दे दी, बहुत देशों को तो बिना मूल्य के ही दे दी, गरीब देश है दे दो, क्योंकि Bharat में दृष्टि अभी भी बरकरार है जो हमारी संस्कृति को सहेज कर रखती है। लेकिन अब खतरा आ गया है, खतरा इतना गंभीर है कि अगर सावधान न रहे तो खतरा बढ़ता ही चला जाएगा। इस खतरे ने हमारे सारे सामाजिक जीवन को झकझोर कर रख दिया है। हर बालक इससे प्रभावित है आज, क्योंकि इस सभ्यता ने, इस सिविलाइजेशन ने मनुष्य को ताकतवर बना दिया है। आज मनुष्य के पास बहुत क्षमता है, उसके बाद मोबाइल है, मोबाइल में एक लाख किताबों की लाइब्रेरी है, खट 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 निकाल लेता है, टीचर पढ़ाता है उससे ज्यादा जानता है बैठा हुआ है आज, ये टीचर का सम्मान नहीं करता। ऐसी दिनचर्या बना लेता है, उस दिनचर्या में इसका जीवन ही अस्त व्यस्त हुआ जा रहा है। क्षमता बहुत है, कहता भाई साहब मेरा ये इंस्टाग्राम है, मेरा ये व्हाट्सअप है, मेरा ये वो है, क्या क्या लिखते हैं वो है, फेसबुक, मेरे पाँच लाख फॉलोअर है, मेरे चार लाख फॉलोअर है, किसी का दस लाख फॉलोअर है, लेकिन इसको समस्या बताने के लिए एक भी आदमी नहीं है। आत्महत्या कर लेता है। सुसाइडल रेट दुनिया में बढ़ रहा है, क्यों? क्षमता बहुत है, लेकिन सामाजिकता चली गई। फॉलोअर्स बहुत हैं, अपना कोई नहीं है। कल की घटना है, अमेरिका में बाईस लोग मार दिए उसने। क्यों मार दिए भाई? टेंशन है। मनुष्य भौतिक संपदा से सुखी नहीं रह सकता। यह सनातन हमारा दर्शन है। न वित्तेन तर्पणीयो मनुष्य। कठोपनिषद में नचकेता यम को कहता है, यम कहता है ना, अरे तू काय को परेशान हो रहा है, ये काय को चक्कर में पड़ रहा है, ये बताओ, छोड़, मैं तेरे को संपदा दे देता हूं, जा मौज कर, आनंद कर, धन ले ले, धरती ले ले, सोना चांदी ले ले, हाथी घोड़ा ले ले, जो चाहे सो ले ले, ले, अच्छी सुंदर स्त्रियां भी ले ले, ये मत पूछ। तब ये नचकेता कहता है कि प्रभु, इस संपदा से कोई संतुष्ट नहीं हो सकता, मैं जो जानना चाहता हूं वही बताओ मुझको। न तर्पणीयो, ये वित्त जो है मनुष्य का तर्पण नहीं कर सकता, मनुष्य को संतुष्ट नहीं कर सकता, मनुष्य की अंतरात्मा इस संपदा से कभी भी सुख प्राप्त नहीं कर सकती। लेकिन चल पड़ा समाज। इस मनुष्य को इस सिविलाइजेशन ने बहुत शक्तिशाली बनाया, बहुत बढ़िया गाड़ी उसके दरवाजे पर खड़ी है, बहुत बढ़िया चार मंजिल का मकान बना लेता है, बैंक बैलेंस भी बढ़ा लेता है। अपना कौन है? अपना कौन है? मन की शांति चली जाती है, टेंशन भर जाता है, तो डिप्रेशन की गोलियां खाता है। सारी दुनिया में डिप्रेशन एपिडेमिक हो गया, कोई देश अब इससे नहीं बचा है। जहां जहां ये सिविलाइजेशन जा रहा है, डिप्रेशन की गोली जा रही है। इस सिविलाइजेशन ने अपनी सभ्यता को दुनिया के ऊपर इंपोज कर दिया, हावी कर दिया। हम भी उसके शिकार बन गए। हमको ऐसा लगने लगा वही श्रेष्ठ है, वही अच्छे लोग हैं, सब चीज उनकी आने लगी एक एक करके। मैं क्या बताऊं आपको, मैं इवन हमारे मकान का नक्शा भी यूरोप का नक्शा बनाता हमारा जो आर्किटेक्ट है। अरे यूरोप की जलवायु भिन्न है, उनको हवा नहीं चाहिए, वहां की हवा ठंडी है, हमको हवा चाहिए। अब देखिए नए घर बनते हैं, जैसे ये मकान है, कमरा ऐसा बनाएगा, दरवाजे बंद कर देगा, पर्दे डाल देगा, लाइट जला देगा, प्राकृतिक प्रकाश से दूर ले जाता है हमारा आर्किटेक्ट, प्राकृतिक हवा से दूर ले जाता है, प्राकृतिक तापमान से दूर ले जाता है, मनुष्य को प्रकृति से दूर ले जाता है। जब प्रकृति से दूर ले जाएगा तो अप्राकृतिक तो हो ही जाएगा, ये स्वस्थ कैसे रहेगा? और इसलिए एसी मकान है, एसी गाड़ी है, एसी फैक्ट्री है, एयर कंडीशन हमारा ऑफिस है, धूप मिलती नहीं है। और ऐसे जो स्तर के हमारे देश के लोग हैं, हम तो लाखों साल से थोड़ा धूप में हवा में रह करके पले बड़े थे।
लाखों साल में हमारे शरीर में एक साइकिल बनी थी, हमारी सारे शरीर की जो प्रक्रिया है वो उस उससे अडेप्टेड है, अट्यून्ड है, वो बदल गई। अब ऐसे जो एसी में रहने वाले लोग हैं, कम से कम 50% लोग विटामिन डी की डेफिशिएंसी से ग्रस्त है। तो डी डी कम हो गया तो कैल्शियम एब्जॉर्ब नहीं होता। दूध पीते हैं, कैल्शियम एब्जॉर्ब नहीं होता, कैल्शियम एब्जॉर्ब नहीं होता तो इसलिए हड्डी कमजोर हो जाती है। हड्डी कमजोर होती है, ऑस्टियोपोरोसिस होता है, खट बाथरूम में गिरता है, कूला टूट जाता है। कारण क्या है? हमने अपने घर को सूर्य के प्रकाश से दूर कर दिया। ये इसका इमीडिएट कॉन्सिक्वेंस है, इमीडिएट रिपरकशन यह हुआ। हमने क्यों बनाया ऐसा घर भाई? ये हमारी, ये सिविलाइजेशन ये थी हमारी। हमारे घर खुले थे, हमारे घर में आंगन था, हमारे घर में बरामदा था, क्रॉस वेंटिलेशन की खिड़की थी, पूरब को दरवाजा था। महिलाएं सर्दी के दिनों में आंगन में बैठ करके गप मारती थी, उनको धूप मिलती थी, हर खिड़की से प्रकाश आता था, हर कमरे में धूप आ जाती थी। वो नक्शा रिजेक्ट हो गया। अब नया नक्शा लाता है वो वो नक्शा सब उसने गूगल से डाउनलोड करके नक्शा आपको दिखाता, हमको वही पसंद आ जाता है। हमारे कपड़े बदल गए, हमारा खान पान बदल गया, हमारे खान पान में भी वही सामान ज्यादा आने लगे धीरे धीरे। हमारा शरीर उस खान पान के लिए एट्यून्ड नहीं था। हमारे एंडोक्राइन ग्लैंड जो है हमारे देश के खान पान से तय हुए थे। लाखों वर्षों में शरीर बनता है, ये हमारे एक साइकिल है, हमने बदल दी। अब बीमारियां बढ़ रही है। खान पान बदला, पहनावा भी बदला, घर का मकान बदला, हमारी दिनचर्या बदल गई। लाखों वर्षों तक हमने छह सात बजे भोजन किया था शाम को। लाखों वर्ष लगे थे इस, इस शरीर को बनने में। पिछले पचास वर्ष में मनुष्य रात को ग्यारह बजे खाना खाने लग गया, बारह बजे खाता है, एक बजे खाता है, और सोचता है क्या फर्क पड़ता है। गंभीर फर्क पड़ता है। और जो तरह तरह की नई नई बीमारियां आ गई, हमको जरूरत नहीं थी, हम शराब पीने लगे। आज Bharat में प्रति व्यक्ति जो हार्ड लिकर है, साढ़े तेरह लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिवर्ष कंजम्पशन है, जो अमेरिका से तीन गुना ज्यादा है। इतनी शराब की जरूरत थी क्या हमारे देश को? नहीं थी। हमारा देश तो गर्म देश था। और जो खान पान बदला, पहनावा बदला, हमारा आवास बदला, हमारी दिनचर्या बदली, और इसने अनेक प्रकार की नई नई बीमारियों को हमको दे दिया।
व्यक्ति का जीवन कठिन हो गया, कितने नए नए रोग पैदा हो रहे हैं। ये नई सिविलाइजेशन का बड़ा भारी योगदान इसमें है। नंबर दो, हमारी पारिवारिक व्यवस्थाओं को तोड़ दिया इसने। इस सिविलाइजेशन के सेंट्रल पॉइंट में है। वो कहता है ना, ज्यादा कंजम्पशन होगा कैसे, फैक्ट्री चलेगी कैसे? अगर चारों भाई एक घर में रहने लग गए तो एक रसोई लगेगी। ये चारों भाई को चार जगह बांटो, इसलिए सीरियल ऐसे आने लग गए। भाइयों में झगड़ा, दो बहू एक साथ रह नहीं सकती, अलग मकान, मेरी अलग रसोई। अलग रसोई आते ही पूरा मार्केट चलेगा इसका। चूल्हा लाओ, सिलेंडर लाओ, बर्तन लाओ, डिनर सेट पूरा। और दो मकान बना दिए, चार मकान हो गए, तो चार मकान का चार गुना कंजम्पशन होगा, फैक्ट्री चलेगी ना। वो वो जो सोच है, मैक्सिमम प्रोडक्शन, मैक्सिमम कंजम्पशन, ये परिवार को तोड़ देती है। कुछ हमने भी सहयोग किया, हम भी उसी धुन में आ गए। हमने परिवार में तीन बच्चों को कहा, बेटा ये तुम्हारा कमरा, ये तुम्हारा कमरा। क्यों कहा हमने ऐसा? ये, ये कमरा उस बच्चे का था, बच्चे का कमरा नहीं था, कमरा आपका था, घर का था। घर के कमरे को हमने उस बच्चे का कमरा कह दिया, राजू ये तुम्हारा कमरा, ये बेटा तुम्हारा कमरा। दो भाइयों के दो कमरे हमने दे दिए। क्यों दिए हमने? ये दो कमरे परिवार के थे, ये दोनों कमरे दोनों के हैं, हम सबके कमरे हैं। और वो दूसरा भाई उस कमरे में, वो तू मेरे कमरे में क्यों आता है, तू मेरा कंप्यूटर क्यों छेड़ता है, तू तू कुर्सी पर क्यों बैठता है तू? दो भाइयों को झगड़ा लगाने का काम हमने किया, हमने बंटवारा किया। संपत्ति परिवार की नहीं रही, संपत्ति बेटों की हो गई, बच्चों की हो गई। मैं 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 हावी हो गया और नीचे तक अपने ही परिवार के बच्चों में इंटॉलरेंस पैदा करने का काम इस सिविलाइजेशन से हमने ले लिया। अब जब परिवार में वही बहुएं आती हैं, वही बच्चे आगे बढ़ते हैं, अब सहिष्णुता कम हो गई। पहले एक मेज पर तीन भाई बैठ के पढ़ लेते थे, अब नहीं पढ़ते। एक कमरे में चार भाई सो जाते थे, अब नहीं सोते। यह हमने सिखाया, यह पश्चिम से आया, वहां से आया, और हमारी अच्छी बात को निकाल बाहर कर दिया इसने। हमको भी लगा वही अच्छा है। ये परिवार टूटने का क्रम ऐसे प्रारंभ हुआ। धीरे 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 न्यूक्लियर परिवार बन गए, एक दो एक दो एक दो, जनसंख्या और कम हो गई। बचा कुचा जो खेल है वो जनसंख्या ने बिगाड़ दिया।
जो इनफर्टिलिटी का रेट है वो बढ़ता चला जा रहा है। जो जीवनचर्या ऐसी हो गई, बच्चे और लड़कियां भी जब शराब पीने लग गए, सिगरेट पीने लग गए, तो बच्चे ही नहीं है घर में। अब सारी दुनिया त्रस्त है। ऐसे भी देश दुनिया में हैं जहां इनफर्टिलिटी 20% है। अभी Bharat बचा हुआ है थोड़ा सा, लेकिन वो बढ़ रहा है। ओबेसिटी देखो ना, 10 साल का बच्चा है 40 किलो का हो जाता है, 50 किलो का हो जाता है। क्यों हो जाता है ऐसा? क्यों दिन भर खाता है, रात को 11 बजे उठ के खाता है, उसकी मम्मी भी खिला देती है, इंसुलिन बढ़ जाता है। जो बॉडी का पूरा मेटाबॉलिज्म बिगाड़ के धर दिया हम लोगों ने। जो लाखों वर्षों में तय हुआ था, भाई सुबह खाओ, दोपहर खाओ, रात को खाओ, बस मत खाओ दिन में। वो जब आते जाते हमने डाइनिंग टेबल ले आए, डाइनिंग टेबल 10 सामान रख दिए लाकर, खाओ दिन भर खाओ। अरे भाई ये शरीर जो है लाखों वर्षों में बना था, इतनी तेजी से हमने बदलाव उसमें लाया। और बच्चे एक्सरसाइज नहीं करते, घूमने नहीं जाते, टहलने नहीं जाते, वहीं बैठे रहते, रात भर टीवी देखते हैं, उठते भी नहीं जल्दी। ये सारा जो सिविलाइजेशनल चेंज है, एक और व्यक्ति डिप्रेशन की ओर जा रहा है, बीमारियों में जा रहा है, और दूसरी ओर परिवार का तहस नहस, और तीसरी ओर सामाजिकता का नाश। अब दो मित्र एक साथ नहीं बैठते। गुवाहाटी मेडिकल कॉलेज में मैं चला जाता था, मैं तो जब वहाँ मैं प्रांत Pracharak था तो वहाँ का जो कॉमन हॉल था उसमें 2 घंटा ऊधम मचता रहता था। वहाँ जाइए, 4 5 7 ग्रुप में लड़के बैठे हैं, वहाँ 8 वहाँ 4, वो टीवी देख रहे हैं, मैच देख रहे हैं, कुछ थाली ले आता, खाना खाता है, गप मारते रहते हैं, कुछ गाली भी बक लेते इधर से उधर, वो मस्त रहते हैं। और मैं 12-13 साल के बाद गया तो पता लगा ताला पड़ा है। ताला क्यों पड़ा है? बंद हो गया। क्यों? इसमें कोई आता ही नहीं है अब। क्यों नहीं आता है? सबके कमरे पर टेलीविजन है, अब यहाँ क्यों आएगा? कॉमन हॉल बंद हो गया। और एक कदम आगे आ गए, वो मैस भी बंद हो गया। क्यों मैस क्यों बंद हो गया? सब टिफिन अपने रूम पर मंगाते हैं अब। अब मैस में खाना खाने मिलकर नहीं जाते। अरे खाना खाने जाते थे, गप मारते थे, थोड़ा और बैठ लेते थे 10 मिनट। सामाजिकता कम हो रही है, व्यक्ति अपनी बात बता नहीं पाता है। अब एक मेडिकल कॉलेज के एक बालिका ने आत्महत्या कर ली, वो पीजी की स्टूडेंट थी। उसका टीचर ने थोड़ा कुछ उसको कहा, वो डिप्रेशन में चली गई, वो सुसाइड कर ली। ऐसे केस बहुत हो रहे हैं, आप डांट नहीं सकते, माँ बाप बच्चों को नहीं डांट सकते। सहन शक्ति कम हो रही है। क्यों? सामाजिकता ही नहीं है, सुनने का सामर्थ्य ही नहीं है। माँ ने थोड़ा डांटा, बेटा कहता है मम्मी 100 नंबर डायल कर दूंगा अभी मैं, अभी पुलिस बुला लूंगा, डांटना मना है, मालूम नहीं आपको।
अब ये ठीक है कि नहीं तो भगवान जाने, लेकिन हमारे बच्चों की धीरे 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 सहन शक्ति कम हो रही। क्यों? उनकी सामाजिकता कम हो रही। फ्लैट में आदमी मर जाता पता ही नहीं लगता। वो आशा साहनी का केस बंबई में हुआ दो साल पहले, आपको मालूम है। इसका बेटा तो ऋतुराज था, बाहर था, विदेश में था, अच्छा इंजीनियर था, माँ मर गई, दस महीने तक उसका स्केलेटन पड़ा रहा, पड़ोसी को भी नहीं मालूम। कैसा देश हो रहा है ये? हमारी सामाजिकता खत्म हो रही है। आज से बहुत साल पहले आइंस्टीन ने इसके ऊपर एक लेख लिखा था कि मनुष्य विज्ञान के कारण से बहुत ऊंचा उठ तो जाएगा, बहुत पैसा भी कमा लेगा, लेकिन क्या वो सामाजिक बचेगा? सामाजिकता उसकी नष्ट हो रही है। वो मिलके बैठता नहीं दस लोगों के बीच में, वो शेयर नहीं करता अपनी बातों को, अपने दुख को या सुख को पड़ोसी को बताता नहीं, पड़ोसी के यहाँ बिना काम के जाता नहीं। हम होली दिवाली मोहल्ले में, पूरे मोहल्ले में दस दस लड़के घूमते थे, उसके घर जाओ, उसके घर जाओ, उसके चार पांच घंटा होली पर घूमते ही रहते थे, दिवाली पर भी घूमते थे, आना जाना मिलना जुलना। हर मोहल्ले में एक कमरा रहता है लोगों का, वहां बैठक चलती रहती थी, सामाजिकता थी, हर गांव में रहता था, सामाजिकता थी। लोगों के दुख और दर्द में पूरा समाज इकट्ठा हो जाता था, अच्छे प्रसंगों पर भी सब इकट्ठे हो जाते थे, किसी संकट को मिलकर के संभाल लेते थे। सारी दुनिया इस सामाजिकता के संकट से जूझ रही है। व्यक्ति सामर्थ्यवान है, अकेला है, अकेला है इसे डिप्रेशन में है, अकेला है ये सुसाइडल टेंडेंसी की ओर बढ़ता है। रेट ऑफ सुसाइड कितना बढ़ रहा है दुनिया में, यह संकट है आज। लेकिन संकट का समाधान क्या है? संकट बहुत बड़ी मात्रा में है। प्रकृति का भी संकट है, घर का परिवार का संकट है, व्यक्तिगत संकट है, सामाजिकता का भी संकट है। सारी दुनिया में वो सारी सभ्यता ने इतनी इंटॉलरेंस पैदा कर दी मनुष्य के अंदर और समाजों के अंदर। आप यूक्रेन में देख रहे हैं, आप अभी इजराइल में देख रहे हो, सारी दुनिया में इंटॉलरेंस है। और कुछ कंपनीज प्रसन्न है इस सबसे, होना चाहिए। क्यों? उनका हवाई जहाज बिकेगा, उनके फाइटर प्लेन्स का ले फैक्ट्री चलेगी अच्छे से, उनके मिसाइल बिकेंगे। अब वो ये प्रतीक्षा करते हैं कैसे दो देशों में युद्ध हो जाए, मार्केट होगा। तो अनइथिकल तरीके से पैसा कमाने के लिए होड़ लग गई दुनिया में। अभी दो साल पहले इंग्लैंड में, तीन वर्ष पहले एक मैड काउ डिजीज आ गई थी। मैड काउ डिजीज क्यों आई? क्यों जो अनएथिकल व्यापारी लोग हैं जिनको कोई नीति नहीं, कोई किसी प्रकार का मानवता का भाव नहीं, केवल पैसा कमाओ पैसा कमाओ। उन्होंने गायों को जो बूचरी है, स्लॉटर हाउसेस है, उसका वेस्ट उसको ड्राई करके पाउडर बना करके कैटल फीड में मिला दिया।
तो जो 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 स्लॉटर हाउस में वेस्ट क्या होता है, वो सब हड्डी वड्डी जो ब्लड है निकलता है, वेस्ट है, उसको ग्राइंड करते हैं, सुखा करके और कैटल फ़ीड में मिला, गाय जो जो जानवर खाता है वो मोटा हो जाता है, उसका मीट और बढ़ जाता था। ये 20 साल से ये कर रहे थे इंग्लैंड में। धीरे धीरे एकदम गाय पागल होने लग गई। क्यों? गाय तो ये शाकाहारी जीव है, जबरदस्ती उसको मांस खिलाने का काम करके उसके मांस को बढ़ाने का काम इन्होंने किया। 40 लाख गाय को मारना पड़ा था अकेले इंग्लैंड के अंदर, 40 लाख, 4.4 मिलियन। क्यों किया ऐसा भाई? यह अनीति का काम, अप्राकृतिक काम क्यों करते हो? ऐसे एक दो नहीं, सैकड़ों घटनाएँ आपको ऐसी मिलेंगी जिसे मनुष्य केवल पैसा कमाने के लिए कुछ भी करने को तैयार है। एक दिन एक Rajasthan में एक मार्बल के व्यापारी के एक दोपहर को हम लोग आए बैठे, वो तुरंत कुछ नमकीन मंगाया, चाय मंगाया। उस नमकीन में हरे रंग का मटर था, एक पीने का पानी का गिलास भी रखा था। हमने हरा मटर निकाल के उस नमकीन में से उस हरे पानी के गिलास में डाल दिया। वो हमको पूछे, आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? मैंने, आप थोड़ी देर बाद देखना क्या होता है। तो 15-20 मटर का दाना पड़ और 5 मिनट के अंदर पूरा पानी का गिलास हरा हो गया। अरे ऐसा कैसे हो गया? मटर तो रंग छोड़ती नहीं है। नहीं, मटर नहीं छोड़ती रंग, रंग तो इस पर जो व्यापारी ने किया है वो छूटा है। ये व्यापारी क्यों इसमें हरा रंग डालता है? ये हरा रंग जो कार्सिनोजेनिक है, कैंसर करता है। व्यापारी को 100-500 रुपया बचत है, बस ज्यादा तो होगी नहीं, क्या बचत होगी इसमें? लेकिन जिसको कैंसर होगा उसको तो जीवन नष्ट हो जाता है। मनुष्य अनइथिकल हो रहा है। ऐसे सब वातावरण में मार्ग क्या है? मार्ग फिर अपना है। हम पक्का करें ये सारी सृष्टि ईश्वर की है। और इसलिए हमारे कहा कि जो परमात्मा ने सारी सृष्टि बनाई है, इसमें से थोड़ा सा तुम ले लो, संयमपूर्ण जीवन जियो अपने लिए, कम से कम तेन तक तेन भुंजी तक, कम से कम लो, छोड़ दो कम से कम। ये जो सिद्धांत था 50-60 साल में ये बिगड़ रहा है। हम बहुत लोगों को देखते थे जहां जहां रहे बहुत अच्छा व्यापार चलता है, लेकिन दो ढाई कमरे के मकान में रहते, धर्मशाला अच्छी बनवाते, दो ढाई कमरे का मकान, तीन कमरे का मकान है बस। लड़के का विवाह हो गया, एक कमरा और बना दिया, लेकिन उस इंटर कॉलेज के हॉल बनाने के लिए 2 लाख रुपए दे देते थे। 40 साल पहले, 50 साल पहले वो अस्पताल के लिए दे देते थे, अपनी कोठी नहीं। अब मनुष्य जो है अपनी कोठी में से ही फारिग नहीं हो पाता है।
ऐसा बाथरूम बनाएगा, वो वहाँ स्विट्जरलैंड से नल लाएगा, सोने का कवर है, बाथरूम में बाथ टब लगाएगा, ये करेगा वो करेगा, फिर बाद में बाथ टब उखाड़ देता है, फिर छत पर रख देता है। सैकड़ों घरों में आप भी देखते होंगे बाथ टब लगा रहता है, कोई नहाता वहाता तो उसमें कुछ है नहीं। ये बाथ टब उन लोगों के लिए था फ्रांस वगैरह में जो दो चार पांच महीने में नहाते थे। वो दो चार पांच महीने बाद कभी स्नान करेंगे तो शैम्पू डाला तो आधा घंटा नहा लिए, ठीक है भाई, उनके लिए बाथ टब था। हमारा तो आदमी दिन में दो बार स्नान करता है, इसको बाथ टब की क्या जरूरत थी? ये सिविलाइजेशन का आक्रमण है। पहले लगाता है, क्यों? वो मार्केट वाला है, उसको तो बिक्री करनी है बाथ टब की, वो अरे मैडम ऐसा ऐसा करके समझा जाता है, हाँ हाँ लगा दो लगा दो। दस साल बाद वो महिलाओं को ध्यान में आता, फालतू लगाए, बाल्टी रखने को जगह नहीं, कपड़े का रखे, उखाड़ो उसको, ऊपर भेजो उसको, तो छत पर डल। सैकड़ों परिवारों में बाथ टब ऊपर है, फिर क्या करते थे, इसमें लौकी तोरी लगा दो, मट्टी डाल करके लौकी तोरी लगा देते हैं। क्या है जी, व्हाट इज दिस? क्यों होता है ऐसा? क्यों? क्यों हम अपनी नहीं दूसरे की सिविलाइजेशन से भारी प्रभावित हो गए। ये परफ्यूम क्यों आया? परफ्यूम इसलिए आया कि फ्रांस के लोग छः आठ महीने बाद स्नान करते थे, दुर्गंध आती थी, उस दुर्गंध को दबाने के लिए सिंथेटिक परफ्यूम वहां पैदा हुए। हमारी जरूरत ही नहीं है परफ्यूम की। भाई रोजाना स्नान करते आप सब लोग तो आपके शरीर से दुर्गंध आने वाली नहीं है। हमारे सारे कपड़े विदेशी हो गए। अब पूजा पर भी बैठता है तो ऐसे बैठता है, बैठा ही नहीं जाता, तो पंडित जी कहते हैं चौकी मंगाओ उनके लिए, बैठ नहीं पाएंगे, चौकी मंगाओ, चौकी मंगा बैठता है। अपना वेश गया, अपना भोजन गया, अपनी भाषा गई, सब गया। लेकिन इसको कैसे पकड़ के रखा जाएगा, ध्यान रखो। ये सब जाएगा तो सब जाएगा, ध्यान रखिए, फिर कुछ नहीं बचेगा। आधी अधूरी सिविलाइजेशन भी नहीं आती है, ध्यान रखिए। तो पश्चिम में जो अच्छा है और हमारे अनुकूल है उसको ले लो, अपने हिसाब किताब से लो, मेरे घर परिवार के अनुकूल है कि नहीं है ले लो। बच्चों को भी सिखाओ और बताओ क्या अनुकूल है। हमारे घर में आज हिंदी के ग्रंथ ही नहीं मिलते। मैं बंबई में एक अच्छा कार्यकर्ता है, उसके घर गया, वो अपनी लाइब्रेरी दिखा, और मेरे को ऐसा आश्चर्य हुआ, ये हिंदी बेल्ट का, यूपी का रहने वाला, उत्तर प्रदेश का लड़का, एक भी ग्रंथ हिंदी में नहीं, सब अंग्रेजी में। अरे बच्चे जो अंग्रेजी भाषा पढ़ेंगे तो कबीर का दोहा है, रहीम है, तुलसी है, रसखान है, मीराबाई है, जयशंकर प्रसाद, निराला, भारतेंदु हरिश्चंद्र, कैसे पढ़ेंगे?
रामचरित मानस नहीं पढ़ेगा, हनुमान चालीसा भी याद नहीं करेगा क्या ये? संस्कार कहाँ से आएगा? संस्कार भाषा लाती है, ध्यान में रखिए, भाषा गई धीरे धीरे संस्कार चला जाएगा। हमारी भाषा ने हमारे अंदर संस्कार बिठाल करके रखा है। तो अपनी भाषा, अपनी वेशभूषा, अपना भोजन, अपनी परंपरा सब पकड़ करके रखिए। पश्चिम का जो उपयुक्त लगता है और हमारे घर, परिवार, परंपरा, संस्कृति के अनुकूल है, छानबीन करके, ठोक पीट करके उतना लीजिए। हमारे परिवार में हम देखें जो अनावश्यक है उसको मत खरीदिए, दस बार सोचिए, आवश्यक है, सच में आवश्यक है, बहुत आवश्यक है, इसके बिना काम नहीं चलेगा, खरीद लो। एक परिवार में मैं गया, आईएएस अफसर है, ट्रांसफर होकर के आया उसका परिवार, तो मैं देखा हालचाल क्या है, एक कमरा पूरा पैकेट भरा हुआ है, वो एक साल हो गया खोलता नहीं, क्यों ये सामान क्यों क्यों खोलते नहीं, इसकी जरूरत नहीं है, जरूरत नहीं तो खरीदा क्यों था? एक साल में इसकी जरूरत नहीं तो क्यों खरीदा था? मालूम पड़ा दस डाइनिंग सेट है, चार डिनर सेट है, चालीस पचास बेड शीट्स रखे, क्यों खरीदते हो इतना भाई? तेन त्यक्तेन भुंजी था वाला देश कैसा रास्ता भटक गया। जिस देश को दुनिया को मार्ग दिखाना था वो देश भटक गया। अभी एक सोशोलॉजिस्ट है मिशिगन यूनिवर्सिटी के, उनका एक लेख मैं पढ़ रहा था थोड़े दिन पहले, वो, वो, वो लिखते हैं Bharat में, बोले मैं हर दस साल बाद Bharat गया और धीरे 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 मेरे मन को भयंकर पीड़ा हुई। मैं Bharat में देखता था यहाँ के सम्मिलित घर है, मैं Bharat में देखता था लोग मिलकर के रहते हैं, मैं Bharat में देखता था लोग आपस में एक दूसरे के साथ अच्छा व्यवहार करते हैं। वो Bharat के सम्मिलित घर अब, अब टूटते जा रहे हैं, हमारी सामाजिकता नष्ट हो रही है। फिर आगे लिखता है, तुम मेरे देश का अनुसरण करके क्या पाओगे? फिर मैं कहता हूं मेरे देश का अनुसरण तुम मत करो, अपनी अच्छी बातों को मत छोड़ो। एक छोटा सा आर्टिकल मेरे पास अभी एक दस दिन पहले एक कार्यकर्ता ने भेजा, वो विदेशी आदमी है, मिशिगन यूनिवर्सिटी का सोशोलॉजी का प्रोफेसर है। वो कहता तुम मेरी अच्छी बातों को क्यों छोड़ रहे हो और मेरे देश का अनुसरण करके तुमको कुछ नहीं मिलेगा। तो मित्रों, यह बड़ा संकट है। सभ्यता आवे लेकिन हमारी संस्कृति चली न जावे। हजारों वर्षों में इसको हमने संभाल करके रखा है, संभाल करके यहाँ तक लाए हैं। ये हमारे सारे समाज की आत्मा है। सभ्यता तो आएगी चली जाएगी, अगर संस्कृति चली गई तो हमारी आत्मा नष्ट हो जाएगी, देश कंगाल हो जाएगा। और इसलिए आज के इस छोटे से मैं व्याख्यान में आपके सामने यही बात अंत में संक्षेप में बताना चाहता हूँ कि सभ्यता विज्ञान से पैदा होती है, तकनीक इसको शेप देती है, उद्योगपति नए नए प्रकार के प्रोडक्ट देता है, मार्केट बिक्री में लग जाता है और जनता के अंदर खरीदने की इच्छा जगाता है। कुल मिलाकर के उसके लिए आदमी नीति अनीति से पैसा इकट्ठा करता है। ये सभ्यता, ये सिविलाइजेशन लोगों के अंदर तृष्णा पैदा करती है, लोगों के अंदर लालसा पैदा करती है और समाज उसमें पगला जाता है। संस्कृति फिर दिशा में लाने की कोशिश करती है, फिर खूंटे पर बांधने की कोशिश करती है, उसको अपना स्वत्व बार बार याद दिलाती है। हमारी कुछ विशेषता है, दुनिया को कुछ हमको देना है, दुनिया भटकेगी तो मार्ग हम देंगे, हम भटक गए तो दुनिया कहाँ से मार्ग पाएगी। घोर असहिष्णुता ये पश्चिमी जगत का स्वाभाविक स्वभाव है। सहिष्णुता हमारी संस्कृति की गहरी पहचान है। मिलकर के रहना, इस प्रकृति में देवत्व देखना, मनुष्यों में भी देवत्व देखना और हर कीमत पर समन्वय बनाने का प्रयत्न करते रहना, ये भारतीय संस्कृति का अभिन्न अंग है। हम विदेश से जो कुछ आवश्यक है जरूर लें, लेकिन अपनी संस्कृति के इस कसौटी पर कस करके लें। जो आवश्यक है वो ले लें, अनावश्यक उसको चुपचाप किनारे करें। धीरे धीरे अपनी संस्कृति के प्रकाश में जो चाहे सो ले लो, संस्कृति को छोड़ना नहीं। दोनों के एक सम्यक संतुलन से अपना समाज आगे बढ़े। मैं समझता हूँ ये हम दुनिया को दे सकेंगे, कल को आवश्यकता है, पहले अपने पास संभाल करके रखें। नमस्कार।